हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Amrita Mishra. Amrita Mishra dot com में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूं नारियल की बर्फी कैसे हम झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है डेढ़ सौ ग्राम नारियल का बूरा लिया है, दो सौ ग्राम मैंने कंडेंस्ड मिल्क लिया है, ये नेस्ले का मैंने लिया है मिल्क मेड। कंडेंस्ड मिल्क आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। इसमें चीनी ऑलरेडी रहती है तो हमें चीनी की कोई ज़रूरत नहीं है। ये हमारी झटपट कंडेंस्ड मिल्क की वजह से तैयार हो जाती है। और मैंने आधा टेबलस्पून इसमें इलायची पाउडर लिया है और आधा चम्मच मैंने इसमें देसी घी ली है ग्रीसिंग के लिए। recipe बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप मेरे वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अब कढ़ाई में हम अपना डेसिकेटेड कोकोनट लेके डाल देंगे, नारियल का बुरादा भी इसको कहते हैं। और गैस अभी मैंने ऑन नहीं की है। और इसमें अपना कंडेंस्ड मिल्क भी लेके ऐड कर देंगे। डेढ़ सौ ग्राम नारियल का बुरादा है तो दो सौ ग्राम कंडेंस्ड मिल्क है। ये रेशियो एकदम ट्राइड एंड टेस्टेड है। इससे आपका जो बर्फ़ी है, नारियल की बर्फ़ी, ये बहुत ही अच्छी बनेगी। रेशियो एकदम अच्छा है, यही रेशियो आप यूज़ करिएगा। अब मैं गैस ऑन करूँगी, अभी तक मैंने गैस नहीं ऑन की थी। अब गैस ऑन कर दी है मैंने और इसको मुझे मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाना है। और इसको पक पकने में एकदम से भी ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये एकदम हमारी बस तुरंत ही बन के तैयार हो जाती है। दो से तीन मिनट बस हमें इसको अच्छे से चला करके बस ये करना है कि ये जो सारा जो मटेरियल है ये बॉल जैसा एक जगह कलेक्ट होने लगता है, बस हमें उतना ही इसको पकाना है। तो हम इसको एक मिनट के लिए अभी अच्छे से चलाएंगे। ये देखिए एक से डेढ़ मिनट हुआ है और ये कैसे ये बॉल बन के एक जगह मटेरियल सारा कलेक्ट हो गया है। तो जैसा कि मैंने कहा था इसको पकने में एकदम से भी टाइम नहीं लगता है। तो बस गैस हमें बंद कर देनी है अपनी। अब हम इसमें इलायची पाउडर भी मिक्स कर देंगे। इलायची पाउडर कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद हो तभी आप इसमें यूज़ करें। तो मैंने इसमें इलायची पाउडर भी डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है। और एक प्लेट में हम थोड़ा सा घी डाल के ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि इसमें हमारा जो मटेरियल है नारियल की बर्फ़ी का वो हमें बिछाना है, तो इसलिए हम अपनी प्लेट ग्रीस कर लेते हैं। ये देखिए एक प्लेट में मैंने सारा मटेरियल शिफ्ट कर दिया है। अब इसको ऐसे ऐसे हमें अच्छे से स्पैचुला से प्रेस करते हुए एक जगह कलेक्ट कर देना है, क्योंकि हमें इसकी फिर बर्फ़ी काटनी है। तो एक जगह अच्छे से दबाते हुए हम इसको इकट्ठा कर लेंगे। ये देखिए सारे मटेरियल को हमने एक जगह कलेक्ट कर दिया है। अब हम इसको दस से पंद्रह मिनट रेफ्रिजरेटर में रख देंगे अगर गर्मी का मौसम है, और अगर ठंडी का मौसम है तो हम इसको बाहर रहने देंगे पंद्रह बीस मिनट में, वो अपने आप सेट हो जाता है। हाँ, अगर आपको एकदम फ्रेश पसंद है और आपको शेप से बहुत फ़र्क नहीं पड़ता है तो आप इसको तुरंत ही काट के सर्व भी कर सकते हैं। बट अगर आपको थोड़ा सा इसका शेप देना है तो आप इसको पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख दें तो बहुत ही अच्छा स्क्वायर शेप कट जाएगा इसका। ये देखिए पंद्रह मिनट हो गया है, इसको मैंने फ्रिज में रखा था। अब मैं इसको काट लूँगी।
ये देखिए कितना अच्छे से ये हमारी कट जा रही है। ये देखिए कैसे हमारी झटपट नारियल की बर्फ़ी बनके तैयार है। तो इस सावन के महीने में और रक्षाबंधन में आप भी ये बना के ज़रूर ट्राई करिए। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी इंस्टेंट नारियल की बर्फ़ी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Okay, bye.